हमारे सडंत कारियों को ये पचा नहीं कि एक आदिवासी नौजवान कैसे इतनी उचे पदों पर जा सकता है जार्खन रुकेगा नहीं और जार्खन चुकेगा नहीं मैं अब सपदगरंग लेने जा रहा हूं और सपदगरंग के बाद हम लोग जो रुकी हुई गारी थी उसमें और गति के साथ आगे बढ़ाने का काम किया जाएगा गाओं गाओं तक हम सब लोग पहुंचेंगे और सरकार की विकासकारियों को रफ्तार दिया जाए लोगों मैं बेबुनियाद आरोप पर जूटे मुकदमे केस बनाकर मुझे मुकमत्रिपत से हटाने के लिए मजबूर कर दिया लेकिन ये लोग हमारे कदमों को रोकने के लिए एड़ी चोटी एक करके कुछ समय के लिए रोक पाए आपके लिए हर संभव आपका हक अधिकार आप तक पहुंचाने के लिए मेरा प्रयास रहेगा जार्खन के जनता और देश की जनता को मेरी और से जुहार है आज चार जुलाए का तारीक है 31 जनुवरी का दिन यही जगा मैंने आपको एक संदेश दिया था कि किस तरीके से मेरे विरुध हमारे विपक्षों ने सडेंत रचा है और यह सडेंत्र में काम्याब भी हुए आज पांच मेहनों तक इन लोगों ने मुझे अलग अलग तरीके से लंबे समयों तक जिल में रखने का प्रयास किया हमने भी कानूनी लड़ाई का रख्ता अक्तियार किया सडकों पर आप लोगों ने हमें भरपूर सहयोग दिया और अन्तोगत्वा नियाए के आदेश के अनुरूप और नियाए ने मुझे पाक साफ करार देते हुए बरीकिया आज मैं पुनह आपके सामने हुए दोजार उन्यस में आप सब लोगों ने मुझे राज को इक दिसा देने के लिए आपका सेवा करने के लिए आपने मुझे मौका दिया था लेकिन हमारे सड़न्त कारियों को ये पचा नहीं कि एक आदिवासी नौजवान कैसे इतनी उचे पदों पर जा सकता है और अंत्ता एकतिस जनवरी को इन लोगों ने बेबुनियाद दारोप पर जूटे मुकदमे केस बनाकर मुझे मुखमत्रिपत से हटायने के लिए मजबूर कर दिया लेकिन भगवान के घर में अंधेर नहीं रहता है कहीं न कहीं आज आप लोगों की दुआ और आप लोगों का सिर्वाद जो बिगत लोग सवा में जार्खंडी एकता का जो परिचाय आप लोगों ने दिया है इसके लिए मैं जार्खंड वासियों का सदा रेनी रहूंगा और हमने पहले भी कहा है जार्खंड के जे जो हमारा प्रदेश है यहां के जो आदिवासी दली पिछड़े एल्प संक्या गरीब कुछले किसान मजदूर हम उन्हीं के आवाज हमेशा बनने का प्रयास की हम लोगों ने किया है लड़कर जार्खंड लिया है और गरीब कभी भी कोई प्यार से किसी ने कुछ दिया नहीं है हमेशा संगर्श उनको करना पड़ा है लेकिन जब आपने मुझे सेवा का मौका दिया हम अनुवरत आपके दरवाजे तक पहुँचने का प्रयास हमने किया था लेकिन यह लोग हमारे कदमों को रोकने के लिए एड़ी चोटी एक करके कुछ समय के लिए रोक पाए अब मैं पुनह आपके समझ आ रहा हूँ और आपके लिए हर संभव आपका हक अधिकार आप तक पहुचाने के लिए मेरा प्रयास रहेगा और इस राज के लिए मेरा हर एक नेने यहां के मूलवासी आदिवासियों के लिए यहां के दबे कुछले सोसित पिषड़े वर्गों के लिए हर वर्ग हमारी कोशिस रहेगी मैं अब सपदगरन लेने जा रहा हूँ और सपदगरन के बाद हम लोग जो रुकी हुई गारी थी उसमें और गति के साथ आगे बढ़ाने का काम किया जाएगा गाउं गाउं तक हम सब लोग पहुंचेंगे और सरकार के विकास कारियों को रफतार दिया जाएगा और जारखन रुकेगा नहीं और जारखन ऑप जुकेगा नहीं झाल